Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Sertaconazole मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उसके डेली डोज के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को डिटेल में सीखेंगे और जानेंगे उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन की, जिसका नाम है ओनैबेट V1 टैबलेट की, जो एक vaginal tablet है और 500 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल होती है। और ख़ासकर इसके कुछ हम कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो ये टैबलेट जो है वो सिंगल डे थेरापी के तौर पे यूज़ की जाती है, एक टैबलेट का कोर्स रहता है और वजाइनल यूज़ के लिए होता है। तो सीखते हैं डिटेल में ये मेडिसिन के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे दवाइयों के बारे में, उनके बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही अब आप हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन की, जहाँ पे आप हॉलीवुड की अलग अलग मूवीज़ की उनकी स्टोरीज़ को अच्छे से देख पाएंगे ऑडियो और वीडियो के साथ, वो भी हिंदी लैंग्वेज में। तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें हमारे सेकंड चैनल, जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। साथ ही कमेंट बॉक्स में भी आप ये सेकंड चैनल की लिंक आपको मिल जाएगी। तो आप समझते हैं ओनैबेट V1 टैबलेट के बारे में कि जिसको vaginal tablet कहा जाता है, और ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम Antifungal drug कहते हैं। और इसके अंदर जो मेडिकेशन है उसका नाम है Sertaconazole और उसकी जो स्ट्रेंथ है वो है 500 मिलीग्राम। तो 500 मिलीग्राम का ये और टैबलेट रहेगा कि जो सिंगल डोज थेरापी के तौर पे यूज़ की जाती है वजाइनल रूट पे, और, और ड्रग जो रिलीज़ होती है वो वजाइनल कैविटी में यूज़ होती है, और स्पेशली जो Vaginal infections होते हैं उसके इलाज में ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें कि जो मार्केटेड फॉर्मुलेशन है Sertaconazole का, कि ओनैबेट V1 और टैबलेट VT जिसको कहा जाता है, तो उसके मैन्युफैक्चर है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड। और ग्लेनमार्क के बारे में हम देखें तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका जो हेडक्वार्टर्स है वो मुंबई में, कि जिसकी शुरुआत हुई थी 1977 में। तो अब Sertaconazole ड्रग के बारे में डिटेल में समझते हैं तो ये एक एंटीफंगल मेडिकेशन है और एजोल डेरिवेटिव क्लास का ये एंटीफंगल मेडिकेशन से, और ये जो है वो Yeast infection को ट्रीट करता है और इसकी इफ़ेक्टिवनेस जो है वो टॉपिकली रहती है। टॉपिकली मतलब कि और ये जो मेडिकेशन है उसके क्रीम अवेलेबल होते हैं और साथों साथ उसके वजाइनल जो है वो टैबलेट अवेलेबल होते हैं कि जो वी टी हम कहते हैं कि वी फॉर वजाइनल और टी फॉर टैबलेट की जो vaginal tablets उसकी अवेलेबल होती है। और फिर इसकी केमिस्ट्री के तौर पे हम देखें तो बेंजोथायोफिन जो रिंग होती है वो उसके स्ट्रक्चर में जो है वो प्रेजेंट होती है। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। और ये जो मेडिकेशंस जो है वो Yeast infection से कैंडिडा अल्बिकेंस का जो इन्फेक्शन होता है फंगस का, उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो उसकी इफेक्टिवनेस हम देखें तो यहाँ पे जो हम फूग देख रहे हैं उसका नाम है कैंडिडा अल्बिकेंस और इसके कारण होने वाले जितने भी अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ठीक करता है हमारा ये मेडिकेशन Sertaconazole. फिर दूसरी जो फूग है जिसका नाम है एपिडर्मोफाइटॉन, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं उसका डायग्राम, तो इसके सामने भी काफ़ी इफेक्टिव रहती है Sertaconazole. तीसरा जो है वो है और ट्राइकोफाइटॉन करके जो है उसके सामने कि यहाँ पे जो ये फूग देख रहे हैं आप वाइट कलर का, तो इसके सामने भी Sertaconazole इफेक्टिव है। और चौथा आप देखो तो ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम करके जो उसकी स्पीसीज है उसमें भी ये Sertaconazole काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। तो उसके हम बेसिक यूज़ देखें तो स्पेशली ये we one लिखा है, उसका मतलब ये होगा कि सिर्फ एक ही टैबलेट है कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो है उसका पैकिंग है 500 मिलीग्राम और Sertaconazole नाइट्रेट vaginal tablet. यहाँ पे लिखा है, उसका हिंदी में भी नाम लिखा हुआ है और ये होगा उसका ब्रांड नेम ओनैबेट V1 और सिंगल डे थेरापी ऐसा लिखा है। मतलब कि यहाँ पे आप देखो तो सिर्फ ये एक ही टैबलेट जो है वो दी हुई है। तो एक ही टैबलेट जो है एक ही बार यूज़ करनी होती है कि जिससे Vaginal infection जो है वो ठीक होता है। साथों साथ जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं वजाइनल रीजन में उसको भी ये मेडिकेशन ठीक करते हैं कि अगर आप उसके क्रीम यूज़ करो तो भी इफेक्टिव साबित होता है, साथों साथ टैबलेट। फिर जो वजाइनाइटिस की जो हम कंडीशन कहते हैं कि जो वजाइना का जो रीजन होता है वहाँ पे और सूजन देखने को मिलती है, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलती है, वहाँ पे रेडनेस हो जाती है और आपको साथ साथ ईचिंग भी होती है, वहाँ से डिस्चार्ज आता है। तो ये सभी सिम्टम्स को ये मेडिकेशन जो है वो ठीक करती है और एक ही दिन का ये कोर्स रहता है, सिंगल डे थेरापी जो हम कहते हैं। तो एक ही बार ये टैबलेट यूज़ करनी होती है, अगर ठीक ना हो तो फिर दूसरे वीक में आप ये एक टैबलेट और यूज़ कर सकते हैं, बट सिर्फ और सिर्फ एक ही टैबलेट से मोस्ट ऑफ केसेस में जो है वो ट्रीटमेंट हो जाती है।
तो जो White Discharge की जो कंडीशन हम कहते हैं कि ऐसा White Discharge की जो काफ़ी बदबूदार है, ग्रीन कलर का है, वाइट कलर का है, या फिर वो येलो विस है और उसकी जो स्मेल है वो काफ़ी ख़राब आ रही है, कि जैसे फीसी स्मेलिंग जो हम कहते हैं कि जो मरी हुई मछली जैसी स्मेल आ रही है वहाँ से, ऐसे डिस्चार्ज को ठीक करने के लिए भी ओनैबेट V1 टैबलेट यूज़ किया जाता है। इचीनेस मतलब कि आपको खुजली हुई है, वहाँ पे सोरनेस जैसा हो गया है और वहाँ पे दाने दाने जैसा हो गया है, छाले हो गए, तो भी ये मेडिकेशन ठीक करती है। और साथ साथ जो वहाँ पे रेडनेस हो जाती है उसको भी ठीक करता है ये मेडिकेशन। फिर जो इनर लाइनिंग्स होती है वजाइनल रीजन्स की, तो जो इनर लाइनिंग्स जो होती है वहाँ पे समझो कि सूजन है, इन्फ्लेमेशन है, उसको भी ठीक करता है ये मेडिकेशन। फिर जो पेन होता है सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। और जितने भी ऐसे कंडीशन की जो Vaginal infection से रिलेटेड जुड़ी है, जैसे कि यूरिन करते वक्त जो आपको पेन होना, उस वक्त जलन वगैरह होना Vaginal infection के कारण, तो ये सभी कंडीशन को ठीक करते हैं। तो कंक्लूजन हम देख ले तो वजाइनल Yeast infection जो होता है कि जिसको हम कहते हैं कि एक टाइप का Vaginal infection है, Vaginal redness है, इचिंग है, डिस्चार्ज है, ल्यूकोरिया है, या फिर Vaginal swelling है, तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस को ठीक करता है ये ओनैबेट V1 टैबलेट। और सिर्फ एक टैबलेट जो है वो आपको यूज़ करनी होती है और एक ही टैबलेट से जो है वो आपका इलाज हो जाता है कि सिंगल डे थेरापी कि एक ही बार आपको ये मेडिकेशन यूज़ करनी है और काफ़ी हद तक आपको इलाज हो जाता है इसका। प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो प्रेगनेंसी में ये मेडिकेशन यूज़ करना जो है वो अनसेफ है। प्रेगनेंसी में उसको कभी भी यूज़ ना करें because उसकी जो कैटेगरी है वो है सी है कि प्रेगनेंसी कैटेगरीज जो अलग अलग होती है ड्रग्स की, कि कैटेगरी ए में होती है, बी होती है, सी, डी, तो ऐसे ये मेडिकेशन जो है वो कैटेगरी सी के अंदर है। मतलब कि जब एनिमल स्टडीज़ करते हैं तो उसमें एनिमल्स के फीटस के ऊपर एक हार्मफुल इफेक्ट देखने को मिलती है, एडवर्स इफेक्ट देखने को मिलती है, तो वो ही सेम इफेक्ट जो है वो ह्यूमन फीटस के ऊपर भी देखने को मिल सकते हैं। तो इसीलिए ये मेडिकेशन को प्रेगनेंसी में अवॉइड करनी चाहिए। कभी भी प्रेगनेंसी में ओनैबेट V1 टैबलेट को यूज़ ना करें या फिर जो Sertaconazole के कोई भी फॉर्मुलेशन को आप प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ ना करें। तो प्रेगनेंसी के दौरान आपके लिए सेफ अल्टरनेटिव है कि अगर आपको Vaginal infection होता है, डिस्चार्ज होता है, तो एक ऑप्शन रहता है आपके पास क्लोट्राइमाजोल का, और दूसरा जो है वो हिमालय कंपनी का जो we jail आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो एक सेफ अल्टरनेटिव ऑप्शंस बनते हैं Sertaconazole के प्रेगनेंसी के दौरान।
तो ये मेडिकेशंस किस तरह से काम करती है तो वो आप समझ ले। तो Sertaconazole क्या करती है, जो फंगल सेल जो होते हैं उनके जो सेल मेम्ब्रेन के जो डेवलपमेंट के ऊपर ही डायरेक्टली असर करते हैं। कि यहाँ पे आप डायग्राम में देखो तो समझ में आएगा कि किसी भी सेल को फंगल के उसको अपनी सेल मेम्ब्रेन जो बनानी है कि सेल के आसपास आई हुई ये जो मेम्ब्रेन जब उसको डिज़ाइन करनी होती है, मेम्ब्रेन बनानी है, तो उसके लिए ज़रूरत पड़ती है अर्गोस्टेरॉल की। और अर्गोस्टेरॉल जो है वो तैयार होता है स्क्विलिन में से, तो स्क्विलिन में से आगे लेनोस्टेरॉल और लेनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल। तो जब लेनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल में कन्वर्ट होना है उसको, तो लेनोस्टेरॉल 14 अल्फा डी मिथाइलेस ये एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। और हमारी ये जो मेडिकेशन है Sertaconazole, ये क्या करती है, इनहिबिट कर देती है ये 14 अल्फा लेनोस्टेरॉल की एक्टिविटी को, कि जिसके कारण क्या होता है कि ये जो एंजाइम ही समझे कि ब्लॉक हो जाएगा, तो कंडीशन इस तरह से प्रोड्यूस होगी कि ये एंजाइम ब्लॉक होने आने के कारण आगे जाके ना ही अर्गोस्टेरॉल बनेगा और ना ही अर्गोस्टेरॉल होगा, तो सेल मेम्ब्रेन डेवलप नहीं होगी, सेल मेम्ब्रेन नहीं होगी तो फंगल सेल अपना सर्वाइव नहीं कर पाता और फिर आगे जाके उसकी हो जाती है डेथ। और इस तरह से आपका फंगल इन्फेक्शन जो है वो ठीक हो जाता है जब आप ये Sertaconazole या फिर उसका जो marketed formulation Onabet V one vaginal tablets को यूज़ करते हैं। तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट है ये टैबलेट के। तो तो Sertaconazole के साइड इफ़ेक्ट हम देखें या फिर उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन के ओनैबेट V1 टैबलेट्स के, तो वजाइनल बर्निंग सेंसेशन होती है कि जब भी ये टैबलेट आप इंसर्ट करते हैं वजाइनल कैविटी के अंदर तो कुछ समय के लिए आपको बर्निंग सेंसेशन जैसा जो है वो वजाइनल कैविटी में फील होता है। तो ये एक उसके साइड इफ़ेक्ट है। सेकंड हम देखें तो एप्लीकेशन साइड पे कुछ रिएक्शंस होती है कुछ लोगों को, जैसे कि वहाँ पे आपको जलन होना, फिर इरिटेशन जैसा होना, ईचिंग होना और या फिर रेडनेस जैसा हो जाना कि यहाँ पे आप देखो किस तरह से कुछ रेडनेस की, अगर आपकी स्किन काफ़ी सेंसिटिव है तो ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। और चौथा जो है वो स्किन इरिटेशंस जैसे प्रॉब्लम हो सकते हैं ये मेडिकेशन को यूज़ करने पर। तो ये है उसके कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स। बाकी हम उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखें तो कौन से कंडीशन में आपको ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी है। तो और सबसे पहले ऐसे कुछ सिम्टम्स है आपके अंदर, जैसे कि पेट में दर्द हो रहा है, काफ़ी एब्डोमिनल पेन है, साथ ही आपको फीवर है और वो टेम्परेचर 100 से ज़्यादा है, और तीसरा Vaginal discharge आ रहा है और वो काफ़ी फाउल स्मेलिंग है। तो ये जब तीनों कॉम्बिनेशन में सिम्टम्स होते हैं कंबाइन, ऐसा नहीं कि कोई इंडिविजुअल, कि आपको बुखार भी है वो भी 100 डिग्री से ऊपर, साथ ही साथ पेट में दर्द हो रहा है और वजाइना में से फाउल स्मेलिंग मतलब कि काफ़ी गंदी स्मेल वाला या फिर बदबूदार स्मेल वाला डिस्चार्ज आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में Sertaconazole को यूज़ ना करें, बल्कि आप जो है वो प्रॉपर डायग्नोसिस करवाएं कि चाहे आपको दूसरे टाइप का Vaginal infection हो सकता है कि जो कुछ बैक्टीरिया से कारण होने वाले जो Vaginal infection हो सकते हैं वो हो सकता है, या फिर आपको पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज़ हो सकता है कि जिसको हम शॉर्ट में पीआईडी कहते हैं। तो जब पीआईडी होता है तो वो बैक्टीरिया के कारण होता है, या फिर बैक्टीरियल Vaginal infection होता है तो उस वक्त Sertaconazole काम नहीं करेगा, बिकॉज ये जो है वो सिर्फ और सिर्फ फंगाई के सामने मतलब कि फूक के सामने ही इफेक्टिव है फंगल इन्फेक्शन के लिए। बट अगर बैक्टीरिया के कारण Vaginal infection है तो उस वक्त ये मेडिकेशन काम नहीं करेगी। बाकी अगर आपको Sertaconazole या फिर किसी भी इमिडाजोल डेरिवेटिव्स की एलर्जी है तो भी आप यूज़ ना करें। एजोल Antifungal drugs की एलर्जी है तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी चाहिए, या फिर आपको एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं इसको यूज़ करने पर, या फिर इसकी मेडिकल हिस्ट्री है तो भी आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तो हमारे जो सेकंड चैनल है उसको ज़रूर से आप सब्सक्राइब करें, जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Subscribe करें और साथ ही प्रेस करें बेल आइकन की, जिससे जब भी कोई न्यू मूवी वहाँ पे ऐड होती है तो आपको वहाँ पे और नोटिफिकेशन आ जाए। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही कमेंट बॉक्स में भी आप चेक कर सकते हैं। सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, और उनके पीडीएफ एक्सेस करें, पीपीटीज एक्सेस करें, मेडिसिन के basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android user Android app download करें या फिर 9016312020 आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। डाउनलोड कर सकते हैं Apple iPhone app app store से, गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.